आरपीएफ 2024 की भर्ती में आपका Selection होगा या नहीं होगा, ये दो चीजें डिसाइड करेंगी, जिसमें आपकी पहली चीज आती है आपकी तैयारी और दूसरी चीज आती है आपका ग्रुप, यानी कि आपने किस ग्रुप से किस जोन से फॉर्म अप्लाई किया है। तैयारी तो सभी करेंगे ही करेंगे, लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो कि सही ग्रुप सही जोन के बारे में बिना जानकारी के फॉर्म अप्लाई कर देते हैं, जिसकी वजह से उनके Selection के चांस भी 50% हो जाते हैं। दोनों का ही मोस्ट इंपोर्टेंट रोल है। आप समझो कि स्टडी के साथ साथ ग्रुप पे अगर आपने ध्यान नहीं दिया, जोन के बारे में अगर आपको नहीं पता है तो काफी दिक्कत हो जाएगी। सबसे मेन जैसे कि मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि एक अभ्यर्थी कितने ग्रुप से फॉर्म अप्लाई कर सकता है और यहाँ पे सेफेस्ट जो आपका ग्रुप या जोन रहेगी वो कौन सी रह सकती है। तो ये चीज समझना आप सभी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आपको आरपीएफ की लिए फॉर्म अप्लाई करना है तो पूरा प्रोसेस समझ लेना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं और आप सभी को पूरी जानकारी देते हैं। साथ ही मैं आप सभी को बता दें, जो बच्चे RPF Constable एंड SI के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए सब इंस्पेक्टर के लिए यहाँ पे प्रैक्टिस वर्कबुक मिल जाती है 2018-19 के हल प्रश्नों सही, जिसमें 22 सेट आपको मिल जाएंगे। 2024 का लेटेस्ट एडिशन है किरण पब्लिकेशन का। अगर बात करेंगे कैसे क्वेश्चन आते हैं, लेवल क्या रहता है, तो इसके लिए आपको सॉल्व पेपर मिल जाती है डिटेल सॉल्यूशन के साथ, जिसमें आपको टोटल 23 सेट दिए गए हैं। सब इंस्पेक्टर आरपीएफ 2024 का लेटेस्ट एडिशन है किरण पब्लिकेशन का। अगर मैं Constable के लिए बात करूं तो Constable के लिए प्रैक्टिस वर्कबुक आपको मिल जाती है, जिसमें आप सभी को 2019 के हल प्रश्नों सहित आपको ये प्रैक्टिस वर्कबुक मिल जाएगी। 22 सेट आप सभी को देखने के लिए मिल जाएंगे और 2024 का लेटेस्ट एडिशन है जो कि किरण पब्लिकेशन का आपको मिल जाता है। और सेम इसी के साथ अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको सॉल्व पेपर भी देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर मैं सॉल्व पेपर की बात करूं तो 41 सेट आप सभी को मिल जाते हैं, 2024 का लेटेस्ट एडिशन है और ये किरण पब्लिकेशन का आपको मिल जाता है, जिसमें आप सभी को ये क्लियर हो जाएगा कि किस टाइप के और किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कैसी आपको तैयारी करनी है। तो जो बच्चे Constable की तैयारी कर रहे हैं Constable की बुक ले सकते हैं, और जो SI की तैयारी कर रहे हैं SI की, अगर आप दोनों की तैयारी कर रहे हैं तो दोनों की आप बुक ले सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, वहां से भी जाके ऑर्डर कर सकते हैं या अपने नियर बाई बुक स्टोर से भी जाके ये बुक परचेस कर सकते हैं और अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं। अब सबसे पहला जो सवाल आता है वो ये निकल के आता है कि एक कैंडिडेट कितने जोन या कितने ग्रुप से फॉर्म अप्लाई कर सकता है। तो यहाँ पे आपको ये चीज समझनी पड़ेगी कि यहाँ पे ग्रुप और जोन का थोड़ा सा अलग रोल रहता है। जैसे आपका ग्रुप डी हो गया या बाकी की एनटीपीसी वगैरह जो होता है उसमें इस तरीके का प्रोसेस नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे जो प्रोसेस होता है, यहाँ पे प्रोसेस होता है ग्रुप का। टोटल आप सभी को पता है 6 ग्रुप होते हैं, यानी कि ए ग्रुप से लेके एफ ग्रुप तक आपका डिवाइड होता है और इसी के अकॉर्डिंग आपका फॉर्म अप्लाई होता है। अब इसमें होता क्या है कि यहाँ पे ग्रुप ए है तो इसमें कुछ जोन आपकी शामिल है, ग्रुप बी में आपकी कुछ अलग जोन देखने के लिए मिलेंगे, ग्रुप सी में और ग्रुप डी में, यानी कि जो जोन है उन जोन को इकट्ठा करके एक ग्रुप में बांट दिया है। तो यहाँ पे इस तरीके से आरपीएफ की आपकी वैकेंसी निकलती है। अब यहाँ पे बात आती है कि एक बच्चा कितने ग्रुप के लिए अप्लाई कर सकता है, कितनी जोन के लिए अप्लाई कर सकता है, वो सारी चीजें।
देखो, जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आपको, आप फॉर्म अप्लाई करेंगे तो इन छह ग्रुप में से आपको एक ग्रुप चूज करना पड़ेगा, यानी कि आप जो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं वो केवल एक ही ग्रुप में कर सकते हैं। ये सबसे बड़ी बात है कि इसमें आप चॉइस नहीं दे सकते हैं कि मान के चलो अगर आपने सी ग्रुप से भरा तो यहाँ पे सी ग्रुप से ही आप भरेंगे, बाकी का बी की कितनी भी कम कट ऑफ जाए या ज्यादा जाए, ए की कितनी जाएगी, डी ई एफ, आपको कोई लेना देना नहीं है। आपकी कट ऑफ ग्रुप सी के अकॉर्डिंग डिसाइड होगी, इसकी कट ऑफ ज्यादा जाती है कम जाती है उसी के अकॉर्डिंग आपका Selection होगा। लेकिन इसमें प्रेफरेंस दे सकते हैं आप सभी ने नो, नोटिफिकेशन में या नोटिस में, मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था, इसमें प्रेफरेंस जो दे सकते हैं वो दे सकते हैं जोन में, यानी कि जो Railway की जोन है। अब आप ऐसे समझो कि ग्रुप सी में आपकी ई आर जोन भी है, ई सी आर जोन भी है, एस ई आर भी है और ई सी ओ आर भी है। तो इनमें से क्या है कि आपको यहाँ पे टोटल चार जोन देखने के लिए मिल रही है ग्रुप सी में। तो आप इनमें से कोई एक फर्स्ट रख सकते हैं, जैसे आप चाहें तो फर्स्ट मैं प्रायोरिटी दूंगा ईसीआर को, सेकंड देता हूं एसईआर को, फिर देता हूं ईआर को। तो यहाँ पे क्या है कि आपका जोन का प्रेफरेंस तो रहती है लेकिन ग्रुप का कोई प्रेफरेंस नहीं है, यानी कि जिस जोन में आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया उसी की कट ऑफ आपको झेलनी पड़ेगी, भले ही फिर वो कम जाए या ज्यादा जाए। तो ये सबसे मेन चीज है यहाँ पे कि अगर आपने यहाँ पे गलती कर दी, अपना सही ग्रुप अगर आपने नहीं भरा तो फिर आपको बहुत ही दिक्कत होने वाली है। क्योंकि अगर आप कट ऑफ देखो, ई ग्रुप में आपकी देखो जनरल की कट ऑफ कितनी गई है, पचास दशमलव जीरो नौ, और वहीं पे जनरल की कट ऑफ अगर आप देखेंगे डी ग्रुप में तो कितनी गई है, एक सौ सत्रह दशमलव आठ तीन। सेम इसी तरीके से ग्रुप ई की ओबीसी की कट ऑफ कितनी है, 61.33, और यहाँ पे अगर आप ग्रुप डी में देखेंगे ओबीसी की तो कट ऑफ गई है 120। अब आप ऐसे समझो कि पढ़ाई से इतने नंबर कैसे बीट कर पाओगे। यहाँ पे भाई इतने नंबर जब आपकी सड़सठ नंबर सड़सठ दशमलव आठ तीन आपकी डबल से भी ज्यादा आपकी कट ऑफ जा रही है, तो यहाँ पे जितनी पढ़ाई की अहमियत रहेगी उतनी आपकी दिमाग की भी अहमियत रहेगी कि आप कौन सा यहाँ पे जोन, कौन सा ग्रुप यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं। जोन का तो इतना रोल है ही नहीं, लेकिन पूरा जो रोल है वो है आपके ग्रुप का। अगर आपने एक सही ग्रुप चुन लिया तो आपका यहाँ पे इजीली Selection हो सकता है। जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे एक ऐसा बच्चा जो 116 नंबर लाके फेल हो गया, एक ऐसा बच्चा जो पचास दशमलव जीरो नाइन नंबर लाके क्वालिफाई हो गया। तो आप डिफरेंस समझो कि यहाँ पे ये बच्चा ज्यादा पढ़ने वाला रहा होगा लेकिन 116 वाले का फिर भी Selection नहीं होता है और पचास दशमलव जीरो नौ वाले का Selection हो जाता है। तो यही चीजें यहाँ पे आप सभी को समझनी पड़ेंगी। अब फिर बात आती है कि सबसे सेफेस्ट जोन यहाँ पे कौन सा रह सकता है। तो देखो मैं आप सभी को बता दूं कि सबसे मेन चीज, सबसे पहले हर कोई जो जाएगा वो लास्ट ईयर की कट ऑफ पे जाएगा कि 2018 की कट ऑफ कितनी गई थी और जिस ग्रुप में सबसे कम कट ऑफ गई थी उसी ग्रुप में फॉर्म अप्लाई कर देना चाहिए। जनरली इसी तरीके से हर कोई बताएगा।
अगर इस हिसाब से अगर हर कोई देखेगा तो ई ग्रुप में सबसे ज्यादा आपके फॉर्म अप्लाई होंगे, और जब सबसे ज्यादा फॉर्म यही अप्लाई होंगे तो डेफिनेटली सीधी सी बात है कि कट ऑफ भी फिर यहीं की ज्यादा जाएगी, इस चीज को कोई नहीं बदल सकता। तो यहाँ पे जो सबसे मेन चीज है, मैं आपको लगातार कह रहा हूं कि देखो आरपीएफ के लिए मैं हमेशा आप सभी को इंफॉर्मेशन देता आया हूं एकदम एक्यूरेट और टाइम से पहले। तो मैं आप सभी को यहाँ पे एक ही चीज कहूंगा कि जब आपके फॉर्म अप्लाई होंगे, फॉर्म आपके 15 अप्रैल से स्टार्ट हो जाएंगे। तो जब 15 अप्रैल से आपके फॉर्म स्टार्ट होते हैं तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा धैर्य दिखाना पड़ेगा, पेशेंस दिखाना। ऐसा नहीं है कि 15 अप्रैल को ही फॉर्म आते हैं और 15 अप्रैल को ही आप फॉर्म भर देते हो। अगर आप ऐसा करते हैं तो फिर आपके साथ दिक्कत खड़ी होने वाली है और फिर आप उसके खुद ही भुगत भोगी होंगे। जब इसके फॉर्म स्टार्ट होंगे तो मैं आपको खुद बताऊंगा कि कौन सी सेफ जोन आपकी हो सकती है। हालांकि कितनी सही होगी कितनी गलत वो समय के साथ आपको पता चल जाएगा, लेकिन चीजें जितनी आपके लिए आपके फेवर में हो सकती है वो बताने का प्रयास आप सभी को किया जाएगा। तो ज्यादा जल्दबाजी आप सभी को नहीं करनी। और अभी फिलहाल अगर कोई लास्ट ईयर की कट ऑफ को देख के आपको ये बता रहा है कि ये सबसे सेफेस्ट जोन है, तो मैं कह रहा हूं वो सबसे सेफेस्ट सेफेस्ट जोन सबसे डेंजरस जोन भी हो सकती है और उसे बनने में कोई भी टाइम नहीं लगेगा। तो इसलिए मैं आप सभी को इतना कहूंगा कि अभी जल्दबाजी के चक्कर में डिसाइड मत करना कि ई से भरूंगा या बी से भरूंगा। ये जब आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाए उसके बाद ये चीजें डिसाइड होंगी और मैं आप सभी को ये सारी चीजें टाइम टू टाइम शेयर कर दूंगा। तो ये दोनों चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी कि सेफेस्ट जोन के बारे में अभी आपको पढ़ना नहीं है, कौन सी सेफ रहेगी वो मैं आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरने जब स्टार्ट हो जाएंगे तो बता दूंगा। दूसरा, आपको ये प्रेफरेंस वाला समझ में आ गया होगा कि ग्रुप में प्रेफरेंस नहीं दे सकते हैं, लेकिन अपने ग्रुप की जोन में प्रेफरेंस दे सकते हैं। उसका कोई बहुत ज्यादा रोल नहीं है, उसका रोल बस इतना है कि आप अपने अकॉर्डिंग लोकेशन ले सकते हैं। अगर आपको लग रहा है भाई मुझे इस ये मेरे घर से ज्यादा दूर पड़ेगी, अपनी नियर बाई देख सकते हैं, अपने कल्चर के अकॉर्डिंग देख सकते हैं, अपने बोली भाषा के अकॉर्डिंग देख सकते हैं, बस इतना कर सकते हैं। बाकी का जो पूरा खेल होता है कट ऑफ का वो तो आपके ग्रुप के ऊपर ही डिपेंड करेगा। I hope आप सभी के बहुत ज्यादा कमेंट मैसेज आ रहे थे तो ये टॉपिक एकदम से क्लियर हो गया होगा। तो तैयारी में लगे रहिए, रेगुलर आपको अपडेट मिलती रहेगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।